जय श्री कृष्ण दोस्तों, BSSharmaFamily में आपका स्वागत है। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज मैं अपनी फ्रेंड्स के लिए, अपनी बहनों के लिए बहुत अच्छा उपाय बताने वाली हूँ, क्योंकि कई कमेंट में एक ही सवाल होता है कि मैम हमारे पति हमसे मतलब सुनते नहीं हैं हमारी, या हमारे बीच झगड़े बहुत होते हैं, कोई उपाय बताइए जिससे कि हम दोनों के बीच वापस प्रेम बढ़े। हमारे जीवन में ऐसा लगता है जैसे प्रेम ख़त्म ही हो गया है। तो दोस्तों, आज मैं उन्हीं के लिए बहुत अच्छा उपाय बताने वाली हूँ। दो तीन उपाय ऐसे बताऊंगी जिससे हंड्रेड परसेंट अगर आप उनको करते हैं ना तो आपकी लाइफ से झगड़ा ख़त्म होगा और जो प्यार ख़त्म हो गया आप दोनों के बीच में वो दोबारा पनपेगा, मतलब बढ़ेगा। तो उसे जानने से पहले जो पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी मैं नई वीडियो डालती हूँ उनका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। दोस्तों, मैं अपनी फ्रेंड से भी कहना चाहूँगी और अपने भाइयों से भी कहना चाहूँगी, अगर वो इस वीडियो को देख रहे हैं, कि देखिए हमेशा ज़रूरी नहीं है कि गलती सिर्फ पति की हो या सिर्फ पत्नी की हो। देखो, गलतियाँ दोनों तरफ से होती हैं तभी बात बढ़ती है। पहले तो इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है। और हमेशा हम एक्सपेक्ट करें कि भाई हमारा मतलब हस्बैंड ही पहले हमसे सॉरी बोले या वो ही हमें मनाए, तो ये चीज़ भी एक अहम जो होता है हमारे अंदर, उस चीज़ को हटा देना चाहिए। देखिए, गलती बाद में रियलाइज़ होती है तो उसको मान लेना चाहिए। तो दोस्तों, आज मैं ऐसी आपको उपाय बताऊंगी जिससे कि आप दोनों के बीच में जो दूरियां आ गई है, जो प्यार कम हो गया है, वो दूर हो सके। देखिए, कई कारण होते हैं उसके, कई बारी कुछ नेगेटिविटी भी होती है, कई बारी हमारा स्वभाव कुछ ऐसा हो जाता है, क्योंकि वो देखिए उस समय आता है जिस समय में ये चीज़ें हो जाती है, जब वो समय गुजर जाता है तो वो चीज़ें ठीक हो जाती है, लेकिन जो हम कह जाते हैं वो फिर वापस नहीं आती। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं अपनी फ्रेंड से ये कहूँगी कि जब अगर आपका बेडरूम है तो उसमें हमेशा लाइट कलर, देखिए ये तो एक टिप है, जो अगर आप इसको भी फॉलो करती हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट अच्छा मिलेगा। अपने बेडरूम में कभी भी डार्क कलर ना करवाएं, डार्क कलर की बेडशीट ना बिछाएं, हमेशा लाइट कलर लगाएं। लाइट कलर की बेडशीट, लाइट कलर हो तो बहुत ही अच्छा है। और अपने रूम में, अपने बेडरूम में एक राधा कृष्ण की बड़ी सी तस्वीर लगवा लें।
क्योंकि उससे बहुत प्रभाव आएगा। और उसके साथ अगर आप अपने बेडरूम में कोई मतलब सुगंधित स्प्रे जैसे रूम फ्रेशर वगैरह यूज़ करें, नहीं तो एक कपूर डेली सोने से पहले जलाती है ना, तो उससे एक नेगेटिविटी भी चली जाएगी और आपका जो मन मुटाव है वो भी कम होगा। उसके साथ एक और उपाय है, अगर आप एक कांच के बर्तन में, गिलास हो, कटोरी हो, किसी में भी थोड़ा सा पानी ले लें और उसमें चुटकी भर नमक रख कर डालकर उसमें अपने सिराने के नीचे रख दें, मतलब अपने बेड के नीचे जहां आपका सिराना है उस साइड रख दें। अगर उसको आ, मतलब डेली आपको रोज़ सुबह उठ के फेंकना है, चाहे आप बाहर फेंक दें, नाली में फेंक दें, आपको ऐसा 43 दिन तक करना है तो देखना आपके जो झगड़े हैं वो तो ख़त्म होंगे ही और साथ में आपका प्रेम भी बढ़ेगा। और कईयों की शिकायत होती है कि हमारे हस्बैंड बिल्कुल भी हमारी बात नहीं सुनते, हम उन्हें अपनी तरफ कैसे अट्रैक्टिव करें, आकर्षित करें या सम्मोहित करें, तो उसके लिए भी मैं आज बहुत अच्छा उपाय बता रही हूँ। ये 100% आसान है और लेकिन 100% आपको इसका रिजल्ट दिखेगा। इसे आपको करना है ekadashi के दिन। देखिए अभी दो दिन बाद ही ekadashi है, जो बहुत अच्छा मतलब adhik Maas की ekadashi है, सर्वश्रेष्ठ ekadashi है। वैसे तो आप किसी भी ekadashi को कर सकते हैं। उस दिन आपको एक मोर पंख लेना है, जो डंडी वाला होता है बड़ा सा। देखिए मेरे पास तो ये छोटा है, जो इसमें डंडी होती है लंबी वाली, ऐसा मोर पंख लेना है और आपको सात लौंग लेने हैं। देखिए लौंग का बहुत चमत्कार होता है, चाहे वो हमारे आयुर्वेदिक तौर पे भी बहुत ही यूज़फुल है और ऐसे उपायों में तो खासकर लौंग का बहुत ही यूज़ होता है। तो आपको ग्यारह लौंग लेनी है और ऐसा मोर पंख लेना है डंडी वाला, और एक मोली जिसे कलावा कहते हैं वो भी लेनी है। तो आपको क्या करना है, ग्यारह लौंग को एक एक करके, जैसे ये मोर पंख है, एक जैसे आपने बांध लिया फिर दूसरा बांध दिया, मतलब इस साइड इस साइड करके आपको उन लौंग ग्यारह लौंग को कलावे से बांधना है। और उसके बाद जब आप सुबह स्नान कर लें, नहा धो लें अपना सब कुछ, तो भगवान कृष्ण के आगे चाहे तस्वीर हो चाहे ठाकुर जी हो तो बहुत ही अच्छा है, उनके चरणों में आपको इसे मतलब अर्पित करना है। उसके बाद मतलब ठाकुर जी के आगे या उनके सिराने की तरफ आप खड़ा कर दें, मंदिर में रख दें, मतलब पहले आपको चरणों में चढ़ाना है, उसके बाद भगवान जी के आगे रख देना है। और उसमें से रोज़ एक मतलब लौंग निकालनी है दूसरे दिन से, ekadashi को चढ़ा के दूसरे दिन द्वादशी के दिन से आपको शुरू करना है। तो एक लौंग लेके उसको अच्छे से कूट के ना आपको चाय में या सब्जी में, अगर आप मतलब आपका हस्बैंड आपकी बात नहीं सुनता तो उनको मतलब खिलाना है, अगर आपकी वाइफ अगर नहीं सुनती तो आपको उन्हें खिलाना है। मतलब हस्बैंड वाइफ में से किसी को भी इसको खिलाएंगे ना तो देखना वो आपकी तरफ अट्रैक्टिव होगा, आकर्षित ज़रूर होगा, आपकी बात ज़रूर सुनेगा। देखिए अगर आप पूरे विश्वास से इसको करती है ना ठाकुर जी आपकी मनोकामना पूर्ण करेंगे, मुझे पूरा विश्वास है, क्योंकि ये उपाय भी ठाकुर जी ने ही दिया है। और ये अगर ये करेंगे ना, आपको 21 दिन में फ़र्क 100% दिखेगा। बहुत ज़्यादा ही मतलब ख़राब होगा, नहीं तो आपको उससे पहले ही रिज़ल्ट दिखना शुरू हो जाएगा, नहीं तो 21 दिन में तो ज़रूर आपको इसका रिज़ल्ट दिखेगा। इसके अलावा भी एक और उपाय है, देखिए शुक्रवार के दिन भगवान कृष्ण की पूजा करें और 3 इलायची अपने शरीर से स्पर्श करने के बाद जब आपके हस्बैंड सोते हैं या आपकी वाइफ सोती हैं तो उनके सिराने पे रख देना है और सुबह दूसरे दिन उसको अच्छे से कूट के चाय में, खाने में, कैसे भी आपको मतलब चाहे पत्नी को अट्रैक्टिव करना है या आपकी बात नहीं सुनते तो अपनी तरफ अपनी बात मनवाने के लिए या सम्मोहित करने के लिए कह दीजिए, तो उनको खिलाना है। चाहे हस्बैंड खिला सकता है, वाइफ भी खिला सकती है। तो अपने शरीर से स्पर्श करके सिराने में रख दें और दूसरे दिन चाय या खाने में उनको मिलाकर खिला दें, तो देखना वो आपकी तरफ अट्रैक्टिव होंगे। ये बहुत अच्छा उपाय है, इसको आपको शुक्रवार से शुरू करना है। ये शुक्ल पक्ष का शुक्रवार आ रहा है, अगर इस दिन से शुरू करें तो बहुत ही अच्छा है, नहीं तो किसी भी शुक्रवार के दिन से आप इसको कर सकती हैं। दोस्तों ये मैंने आपको 2-3 उपाय बताए हैं और वो टिप्स भी बताया है कि आप अपने बेडरूम में किस तरह से मतलब डेकोरेट करें, उसका बहुत ही प्रभाव होता है। देखिए रंगों का अगर नेगेटिविटी होती है तो उसका भी हमारे लाइफ में मतलब असर आता है, हमारे बीच में कई बार उस चीज़ का भी झगड़ा होता है, वास्तु दोष भी होता है। तो मैंने आपको सारे ही उपाय बता दिए हैं जिससे आपके बीच में जो भी कलेश होगा, झगड़ा होगा, वो दूर होगा और आप दोनों के बीच में 100% प्यार बढ़ेगा। तो दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी करा करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब ठाकुर जी की कृपा हुई तो आपकी इच्छा ज़रूर पूरी होगी। आप सभी को जय श्री कृष्णा।